एक बहुत घना जंगल था. एक दिन एक शिकारी उस जंगल में शिकार करने आया. जंगल में उसने एक सुन्दर हिरनी को देखा. हिरनी ने एक छोटे शावक को जन्म दिया था. हिरनी और शावक घूम रहे थे. शिकारी हिरनी का शिकार करने के लिए बंदुख से गोली चलाता है. गोली हिरनी की टांग में लगती है. हिरनी भागती भी नहीं और वहीं बैठ जाती है. छोटा शावक भी मा के पास बैठ जाता है. शिकारी दोड़ता हुआ हिरनी के पास आता है. उसने देखा कि हिरनी की आँखों में आशू निकल रहे हैं. और एक बहुत छोटा शावक उसके पास बैठा है. शिकारी को यहां द्रिश्य देख कर पस्तावा हुआ. शिकारी तुरंत हिरनी को अस्पताल ले गया. डाक्टर ने हिरनी के पैर में लगी गोली निकाल ली. गोली निकलने से हिरनी स्वस्त हो जाती है. शिकारी बहुत खुश होता है. वह हिरनी को वापस जंगल में हिरनी और छोटा शावक फिर से जंगल में घास खाने लगते हैं।